आज़ाद जी, मेरा मानना है कि एनआरआई में सन 2014 में प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी की शपथ होने के बाद ये उत्साह था कि भाई अब तो बस देश बदल जाएगा और अब तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। वो भाव, वो उत्साह, वो जोश आज भी है या उसमें कितनी प्रतिशत गिरावट है?
ये बड़ा कठिन प्रश्न आप पूछ रहे हैं।
नहीं नहीं, देखिए बस आप, मैं ये कि सचमुच में सबसे ज़्यादा मतलब भारत में भी था, लेकिन एनआरआई ने और ख़ास तौर पे हिंदू समाज ने और आप संघ और आरएसएस ने जिस उत्साह से उसको लिया मामले को कि बस अब तो करवट बदल गई है।
मैं देखिए, मैं आपको थोड़ा सा प्रधानमंत्री मोदी जी के आने से पहले एनआरआई की मानसिक स्थिति के विषय में आपको मैं बताता हूँ।
बताइए। हाँ।
भारत का विश्व स्तर पे इमेज इतना नीचे गिर गया था कि एक आम एनआरआई के मन में चोट थी और एक आम एनआरआई जो कि वहाँ इतना सफल है, they had a feeling we have been let down. Uh, we were, uh, there were people, uh, there were movies made like uh, Slumdog Millionaire. Uh, people were using slangs like Slumdog for Indians. Uh, and India had become internationally famous for corruption. So what happened was every NRI thought, what's happening in here? Uh, the local people started treating, uh, people of Indian origin as trash, that these people don't exist, they have no character, uh, they are all corrupt. The image of India translated onto us as people. वो जो स्थिति थी, हर एनआरआई ने सोचा कि देश में बदलाव की आवश्यकता है और मुझे गर्व है इस बात का कि 25 मिलियन एनआरआई कम्युनिटी ने बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट किया और देश में बदलाव लेने के लिए आए। और मैं, मैं खुद भी भारत के अंदर उस समय आया क्योंकि हमें ये स्वीकार नहीं था कि हम वहाँ पर इतने सक्सेसफुल हैं और हमारे देश जहाँ हमारा जन्म हुआ है उस जन्मभूमि के कारण हमें नीचे गिराया जाए। और हमें बड़ी खुशी हुई कि देश के अंदर बदलाव आया। प्रधानमंत्री मोदी जी एक नई आशा की किरण लेकर आए। तो कुछ अच्छी चीज़ें हुई हैं। आ, कुछ जो अच्छी चीज़ें हुई हैं, मुझे याद है उस टाइम टेररिज्म पीक पर था, पता नहीं कब कहाँ दिल्ली में या बॉम्बे में कब कहाँ बम ब्लास्ट हो जाए, आ, इस तरह की स्थिति थी। तो टेररिज्म को भारत में समाप्त तो नहीं किया है, लेकिन काफ़ी हद तक कंट्रोल किया है, पाकिस्तान को कंटेन किया है। तीसरी जो चीज़ मैं कहना चाहूँगा जो एनआरआई में थी, आ, मैं उनको कोट करूँगा।
एक पुस्तक है ब्रेकिंग इंडिया डॉट कॉम। परिस्थिति इस प्रकार की है कि क्योंकि बांग्लादेश अलग किया गया था तो भार, पाकिस्तान बांग्लादेश को जोड़ दिया जाए और भारत के तीन टुकड़े कर दिए जाएं, और इस तरह की जो स्थिति थी, तो उस जो ब्रेकिंग इंडिया डॉट कॉम जो फोर्सेस हैं वो अभी भी एक्टिव हैं, वो फोर्सेस ख़त्म नहीं हुई हैं, लेकिन भारत ने ये प्रूव किया है कि आप हमें आसानी से नहीं तोड़ सकते हैं। मोदी जी ने वो जो भारत को जो तोड़ने का जो विचार था उस पर थोड़ी रोक लगाई है। तीसरी जो स्थिति है वो ये कि हिंदुओं का स्तर और हिंदुओं का जो आत्म स्वाभिमान जो था वो इतने नीच, इतना नीचे गिर चुका था विदेश के अंदर कि लोग अपने आप को हिंदू कहने से कतराते थे। और जबकि मैं कह सकता हूँ कि एज ए प्रोफेसर मैंने एज ए हिंदू गर्व फील किया, जो हमने वहाँ पर काम किया और जो वहाँ पर नाम विदेश में कमाया, वो मैंने एज ए हिंदू मुझे अपने ऊपर गर्व था। और मैं केवल अकेला नहीं हूँ, हमारे जैसे अनेक एनआरआई इस प्रकार के हैं। तो कुछ अच्छी चीज़ें हुई हैं, लेकिन मैं केवल राजनीति या मोदी जी को छोड़ के मैं ये कहना चाहूँगा कि इस देश का चरित्र धर्म से दूर होने के कारण सनातन धर्म को इतना नीचे गिरा दिया गया, सनातन धर्म से समाज दूर हो गया और समाज का चरित्र नीचे गिर गया। तो चरित्र में जो देश के गिरावट आई है वो आप राजनीति में भी देख सकते हैं, आप सरकार में भी देख सकते हैं, और उसी कारण ये जो देश चाहे कोई भी प्रधानमंत्री बन जाए।
नहीं नहीं, लेकिन आप सवाल में आपको टोकूंगा कि वो चरित्र क्या पिछले आठ सालों में लौटा है या और चरित्र बिगड़ा है? और राजनीति का आज जो रूप है वो क्या आप बहुत अच्छा मानते हैं?
वो
मतलब शिवसेना, उद्धव ठाकरे, भाजपा, नरेंद्र मोदी और जो राजनीति कर रहे हैं, जो तोड़ फोड़ हो रही, जो दल बदल हो रहा है, ये चारित्रिक तौर पर आपको लगता है भारत इससे और भारत का समाज मजबूत हो रहा है?
राजनीतिक चरित्र और भी नीचे गिरा है। It has gone down so much, I even question if it continues like this whether India would exist.
ये लेकिन वहां भी फील है ये।
Yes, yes, absolutely yes.
तो तो उस नाते उस नाते आप लोगों के थॉट प्रोसेस में, आप लोगों के चिंतन मनन में अब क्या विचार चल रहा होगा? बेचैनी बढ़ गई है या सचमुच में ये उम्मीद है कि नहीं सुधर जाएगा मामला, ठीक हो जाएगा, क्या लग रहा है?
बेचैनी है वहाँ पर, आ, समाज में बहुत बेचैनी है। एन आर आई आज के दिन ये सोचता है कि आ, हमारे पास तो अब कोई विकल्प भी नहीं है।
पहले आपके पास विकल्प था,
हिंदू विकल्प था, एक एक आइडिया अलग था, पंडित नेहरू का अलग सेकुलर आइडिया था, हिंदू का एक अलग आइडिया था, लेफ्ट का भी आइडिया था, कुछ भी आइडिया तो है।
एक अलग आइडिया था।
और आप तो क्योंकि वहाँ उन देशों में जहाँ सचमुच में दो पार्टी तीन पार्टी का सिस्टम है, आते जाते रहते हैं प्रधानमंत्री और देश,
देख देखिए वहाँ बड़ा सिस्टम बड़ा क्लियर है, क्लैरिटी है वहाँ पर।
वैसा सिस्टम हमारे यहाँ चाहते हैं या नहीं चाहते हैं एनआरआई? कुछ साफ सुथरापन उस तरह का विचार भले हो अलग अलग, लेकिन कुछ तो सफाई साफ सुथरा चाहते नहीं चाहते।
मैं यदि यदि इस देश को बनाना है तो जैसा विकल्प विदेशों में है वैसा विकल्प यहाँ पर लाना पड़ेगा। मैं उसका आपको बड़े अनकहे रूप में मैं ये बात कहूँगा। ये आप एक प्रश्न आप देखिए, आप विश्व स्तर पर देखिए कितने क्रिश्चियन कंट्रीज़ हैं यूनाइटेड नेशंस में, 150 या ज़्यादा, 50-60 जो है इस्लामिक कंट्रीज़ है, उनको कोई हेजिटेशन नहीं है अपने आप को क्रिश्चियन कहने में या इस्लामिक कहने में।
जी बिल्कुल। तो हाँ, ठीक बात,
लेकिन विश्व में एक भी हिंदू देश नहीं है, एक नेपाल होता था उसको भी समाप्त कर दिया गया।
ठीक बात, ठीक बात।
तो प्रश्न ये उठता है कि आप क्या दुनिया में एक भी देश हिंदू नहीं बना सकते हैं?
नहीं देखिए एक बात देखिए,
और अगर उसको हिंदू बनाएंगे तो आप कैसे बनाएंगे?
नहीं नहीं एक बात बताएं, हिंदू बना लेना, वो क्रिश्चियन कहते हैं अपने को, इस्लामी कहते हैं, तो उसके साथ में उस तरह का व्यवहार करके गुण बनाए उन्होंने, अपनी प्रतिष्ठा बनाई, अपना व्यवहार बनाया, चरित्र बनाया। आप हिंदू बना के अगर नेपाल को मान लीजिए था, नेपाल का अगर वो नहीं रहा, तो ये नेपाल के हिंदुओं की कमी है, वो उनका हिंदुओं को समझ नहीं आना है, उन्होंने अपने आप का पतन किया है, अधोपतन मतलब किस तरह का खून खराबा हुआ हुआ, और वही स्थिति की जिस तरह वहाँ राजनीति की गई, वैसी तो हमारे यहाँ हजार सालों में राजे रजवाड़ों से लेकर हिंदुओं में ही आपस की कलह के कारण विदेशी फायदा लेते रहे।
आ, आप बिल्कुल
तो वो वही स्थिति क्या आप आज़ाद भारत में अब मानते हैं कि वो स्थिति की तरफ नहीं बढ़ रहे हैं हम, कि लड़ाई पहले हो, पानीपत की तीसरी लड़ाई की बातें होती है।
आप आप बिल आप बिल्कुल सच कह रहे हैं और आप आपकी सोच बिल्कुल सही है इस विषय के ऊपर। देखिए, हिंदू गुणवत्ता सामने आनी चाहिए। वो जो देश क्रिश्चियन है या इस्लामिक है उनकी अपनी गुणवत्ता है, उसको हम माने या नहीं माने, लेकिन उनकी गुणवत्ता है, उसके आधार पर उन्होंने उस, उन, उस देश को, समाज को खड़ा किया है।
हाँ,
उनको ये कहने की आवश्यकता नहीं है कि हम क्रिश्चियन कंट्री हैं या हम
और वो वहाँ और वो ढिंडोरा नहीं पीटते हैं, वो कोई गर्व से कहो हम ईसाई ये इस तरह की बातें नहीं करते, नहीं है।
उस उसकी कोई आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि वहाँ जो भी पॉलिटिकल पार्टी है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे आप यूएसए को देखें, चाहे आप कनाडा को देखें, बड़ा क्लियर है दोनों ही पार्टी वहाँ बेसिक जो क्रिश्चियन वैल्यूज़ पर जो कंट्री बने हैं, जो भी पार्टी क्रिश्चियन वैल्यूज़ को सपोर्ट करेगी वो ही पावर में आएगी।
ठीक बात है,
और लेकिन उसको कहने की आवश्यकता नहीं है, ये अनकहा रूल है।
ठीक बात है।
It is unsaid rule, everybody has to promote Christian values.
और Civilised समाज इसी तरह, सभी नागरिक इसी तरह व्यवहार करते हैं।
जी हाँ। तो इसी तरह से यदि भारत को, अब देखिए मैं बड़ा मैं बड़ा आपको कठोर कठोर शब्द की बात कर रहा हूं मैं, अभी भारत जो है राष्ट्र नहीं बना है।
हाँ नहीं नहीं बिल्कुल ठीक बात है, देखिए नहीं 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 नहीं
ये कहा जाता है कि एक राष्ट्र को बनने के लिए सौ साल लगते हैं। भारत के पचहत्तर साल हुए हैं और भारत डगमगा रहा है और डगमगाता ही चल रहा है शुरू से, कभी किसी कारण, कोई भी कारण हो, लेकिन डगमगा रहा है।
ठीक बात है।
लेकिन सौ वर्ष लगेंगे भारत को राष्ट्र बनने में। लेकिन हर भारतीय को ये प्रश्न करना चाहिए, ये देश किसका है, किसका देश है, किस गुण गुणवत्ता पर यह देश आधारित है। यदि ये हिंदू गुणवत्ता पर आधारित है तो इसका जो राजनीतिक जो संगठन है और जो राजनीतिक जो जिसको आप whatever you say political parties that you would say, that all those political parties have to work on Hindu values.
अब अंग्रेजी में
They have to say, have some Hindu values. It cannot be a filthy India. Uh, I mean, it, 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 you just can't say Swachh India. It has to be a Swachh India. People have to make it a Swachh India.
और वो स्वच्छ है हर मामले में, राजनीति, समाज, व्यवहार सब में, चरित्र सब में।
Ex- exactly, exactly. So basically, India would be a nation only when there are political parties that work on Hindu values and compete for Hindu values to create a better society and a better India uh, that is uh, actually anchored to these values, and that is the only thing that it can help it make uh, Vishwaguru. And we have a very strong foundation. I can even tell you, even Americans or Canadians or the Western world, they don't have uh, that kind of foundation as we Indians have. Indian civilization is a great civilization. Vedic civilization is a great civilization.
नहीं, वो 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 सतयुग जो है ना, आप सतयुग का वक्त छोड़ दीजिए, सतयुग की बातें छोड़िए, अभी हम कलयुग में जी रहे हैं और कलयुग का हिस्सा है, कंटिन्यूटी है उसकी।
Well, मैं क्षमा चाहूँगा श्री व्यास जी, ये कलयुग भारत में ही क्यों है?
यही तो सवाल आपसे और यही तो सवाल सबसे।
आ, मुझे तो मुझे अमेरिका कनाडा में कोई कलयुग दिखाई नहीं देता, ये भारत में ही कलयुग क्यों है?
हाँ।
तो it is simply because we have moved away from our civilization. We have to restore our civilization. We
नहीं, उसमें मेरा फिर मेरी थीसिस ये जो मैं लिखता भी हूँ बहुत, आप तो पढ़, पढ़ते भी है, मेरी थीसिस ये है कि हमारे गुलामी के कारण जो डीएनए बने हैं, भय, भूख और असुरक्षा, ये सचमुच में आपको वहाँ से फील होता है या नहीं होता है कि वहाँ आप ऐसा भय और असुरक्षा महसूस नहीं करते हैं, वहाँ भूख के समाधान है तो वाजिब समाधान सही, और यहाँ हम ये बेसिक जो है हमारा डीएनए की और जो कमी है उसका उस पर कोई सोचता हुआ ही नहीं है, और यहाँ अफसरों के ऊपर निर्भर है, यहाँ व्यवस्था माई बाप है, वही राशन बांटेगी, वही जीवन चलाएगी। ये मेरी थ्योरी ठीक है या नहीं है?
आपकी ये थ्योरी बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं आपको एक ये भी चीज़ साथ में कहना चाहूँगा इसके।
हम्म।
What is the job of the government? The job of the government is to do away deformities that have come to exist in society.
भाई बात ठीक बात है।
An Indian system is full of deformities. So now if you have a deformed platform, how you can build a society in a country? That is the question that every Indian should be asking.
तो, तो वो आप, वो आप लोगों ने 2024 में नरेंद्र मोदी से कैसे संभव होता हुआ देखा था, ये गलतफहमी कैसे बनी थी?
Uh, I, I do believe that, uh, that Prime Minister Modi ji uh, has been successful in certain areas like terrorism, for example, and uh, those kind of things. But the reality is this, I mean, if we don't promote merit, if, if we don't promote merit and if we don't create a society based on merit, we cannot create the India that we all want.
यह बातचीत यही समाप्त करेंगे।
Thank you.